नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज पुनः चर्चा कर रहा हूँ collegIUM SYSTEM की, NJAC की और need of the hour all India judicial service की स्थापना की। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124(2 में अंकित है कि उच्चतम न्यायालय के और राज्यों के उच्च न्यायालयों के ऐसे न्यायाधीशों से परामर्श करने के पश्चात जिनसे राष्ट्रपति इस प्रयोजन के लिए परामर्श करना आवश्यक समझे, राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मुद्रा सहित अधिपत्र द्वारा उच्चतम न्यायालय के प्रत्येक न्यायाधीश को नियुक्त करेगा। इसके अतिरिक्त आर्टिकल 217 हाई कोर्ट के जजेस की नियुक्ति के संबंध में है। प्रावधानों से स्पष्ट है कि राष्ट्रपति जजों की नियुक्ति के लिए जजों से परामर्श ले सकते हैं। इसमें राष्ट्रपति की सर्वोच्चता निहित है, यह स्पष्ट लगता है। लंबे समय से सरकार और हायर जुडिशरी के बीच छोटे माने विवाद होते रहे हैं, खींचतान चलती रही है। सर, कभी सरकार की ओर से वक्तव्य आते हैं तो कभी न्यायपालिका की ओर से आते हैं। लंबे समय से डिबेट चला आ रहा है। ऐसी परिस्थिति में वर्ष 1981 में पहला जजमेंट आया है एक मामले में जिसमें परामर्श का अर्थ बतलाया गया राय विचार। फिर उन्नीस सौ तिरानवे में सेकंड जजेस केस है जो collegIUM SYSTEM की बुनियाद रखता है। 1981 के वर्डिक्ट को इसमें बदल दिया गया। परामर्श का मतलब सहमति बताया गया। सहमति शब्द को ही collegIUM SYSTEM में बदल दिया गया। फिर आया थर्ड जजेस केस उन्नीस सौ अंठानवे में, जिसमें collegIUM SYSTEM की कार्यप्रणाली का निर्धारण हुआ है। न्यायपालिका ने collegIUM SYSTEM बनाने का तर्क यह दिया कि इसमें न्यायपालिका की स्वतंत्रता जरूरी है। सच्चाई यह है कि जिस वक्त सेकंड और थर्ड केसेस जजेस केस आया है उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, देश की जनता भी अच्छी तरह से समझ नहीं पाई थी कि इसका आने वाले दिनों में प्रभाव क्या पड़ेगा। और प्रभाव हम लोग यही देख रहे हैं कि इतनी आलोचनाएँ हो रही हैं विभिन्न मामलों को लेकर, जिसके कारण वर्ष 2014 में जब एनडीए गवर्नमेंट आई केंद्र में, तो सभी दलों की सहमति से और सर्वसम्मत प्रस्ताव पारित करते हुए एक बिल लाया गया नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन का।
और इसमें अधिकांश राज्यों की विधानसभाओं की सहमति प्राप्त की गई, जो ज़रूरी था संवैधानिक प्रावधान के अनुसार। लेकिन इस NJAC के प्रोविज़न को वर्ष 2015 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने चार एक के बहुमत से खारिज कर दिया। हाल के दिनों में जो घटनाक्रम आ रहे हैं, भारत के honourable law minister Shri Kiren Rijiju साहब लगातार कई कार्यक्रमों में COLLEGIUM SYSTEM के संबंध में अपनी अप्रसन्नता ज़ाहिर कर रहे हैं। उनकी बातों से ऐसा लगता है कि अंदर खाने कुछ चल ज़रूर रहा है भारत सरकार में। दूसरी ओर जुडिशियरी अपने तरह से COLLEGIUM SYSTEM का बचाव करने में लगा हुआ है। अभी जो COLLEGIUM SYSTEM है, इसमें व्यवस्था क्या है? व्यवस्था यह है कि सुप्रीम कोर्ट में जो जजों की नियुक्ति और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और उनके जजेस के ट्रांसफ़र के फैसले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और चार अन्य जो सीनियर मोस्ट जजेज हैं, इनको मिलाकर एक COLLEGIUM होता है, उनके द्वारा निर्णय लिया जाता है और अनुशंसा प्रस्ताव तैयार किया जाता है और अनुशंसा भारत सरकार को भेजी जाती है। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की नियुक्ति की अनुशंसा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर मोस्ट जजेस का COLLEGIUM प्रस्ताव तैयार करता है और अनुशंसा केंद्र सरकार को भेजता है। और तीसरा है हाई कोर्ट के जजेस की नियुक्ति की अनुशंसा जो संबंधित हाई कोर्ट होगा उनके चीफ जस्टिस और दो सीनियर मोस्ट जजेस का COLLEGIUM प्रस्ताव तैयार करके सुप्रीम कोर्ट को भेजता है। इन अनुशंसाओं की समीक्षा सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और दो सीनियर मोस्ट जजेस के COLLEGIUM के द्वारा की जाती है। COLLEGIUM अपनी अनुशंसाओं को, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट से संबंधित हो या हाई कोर्ट से संबंधित हो, उन्हें स्वीकृति हेतु सरकार के माध्यम से ऑनरेबल प्रेसिडेंट को भेजा जाता है। सरकार अपने स्तर से विभिन्न जो एजेंसीज हैं उनके द्वारा नामों की जाँच कराती है। जाँच कराने के बाद यह संभव है कि उनमें से कुछ नामों को स्वीकार किया जाता है, कुछ नामों को स्वीकार नहीं किया जाता है, कुछ नामों को कुछ आपत्ति के साथ लौटाया जाता है। लेकिन व्यवस्था यही है कि अगर दोबारे सुप्रीम कोर्ट का collegium उन्हें वापस करता है सरकार को, तो बाध्यता हो जाती है सरकार की उन्हें स्वीकार करना। हाँ, उसमें टाइम लिमिट नहीं है, उसमें विलंब किया जा सकता है और ऐसा दर्जनों केसेस में देखा गया है कि भारत सरकार जिसमें यह देखती है कि ये सहमति नहीं बनती है सरकार की, तो बहुत से मामले लटके रह जाते हैं। अभी हाल में सुप्रीम कोर्ट के एक पीठ ने इस पर काफ़ी चर्चा की कि सरकार जो नाम भेजे जाते हैं सुप्रीम कोर्ट collegium के द्वारा उसे रोक कर रखती है, जो अच्छी चीज़ नहीं, लेकिन सरकार के अपने तर्क हैं। अब जो स्थिति है collegium system की, एक भारतीय नागरिक के रूप में जो मैं चर्चाओं को देखता हूं सोशल मीडिया पर भी, टीवी चैनल के डिबेट में भी, अखबारों में भी, तो उससे जो कुछ बातें निकल कर आ रही हैं उसमें सच्चाई लगती है। सबसे पहले तो यही कि शायद अपने देश को छोड़कर दुनिया में कोई भी ऐसा देश नहीं है जहां जज की नियुक्ति जज के द्वारा की जाती हो। दूसरा है कि इस सिस्टम के कारण यह सही बात है कि चाहे वो हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, वहाँ जजेस आपस में बटे रहते हैं, उनके विचारों में विरोध रहता है, जिसके कारण कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे हाई कोर्ट से नाम जब भेजे जाते हैं तो ऐसा भी मैंने देखा कि हाई कोर्ट का ही एडवोकेट का एक गुट उसके विरोध में खड़ा हो गया और उन्होंने आरोप लगाया और ऑनरेबल प्रेसिडेंट और honourable chief justice of India को भी आवेदन पत्र गए हैं। तो उसमें सिफारिशों का आरोप बड़ी तेजी से लगता है कि किसी न किसी तरह की सिफारिश जरूर है। बहुत केसेस में, बहुत मामले सही भी एकदम जिस पर कि कोई आपत्ति नहीं होती है जनता की, लेकिन बहुत ज़्यादा मामले ऐसे हैं जिनमें पारदर्शिता का अभाव है। भाई भतीजावाद और परिवारवाद तो वैसे भी देखने से लगता है। मैं समझता हूं कि जो हर जगह की मीडिया में है कि लगभग 300-400 परिवार इस देश के ऐसे हैं जो देश की आज़ादी के बाद से लेकर अभी तक एक ही खानदान से कई कई लोग हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक जज होने में सफल हुए हैं। सबसे दुखद स्थिति यह है कि आखिर जब पुरानी व्यवस्था थी जजेस के अपॉइंटमेंट की, या जो उन्नीस सौ तिरानवे से collegium system हुआ, तो आखिर इस बात की गूंज क्यों नहीं होती है लोकतांत्रिक तरीके से कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग जिनकी आबादी इस देश में अल्पसंख्यकों को मिलाकर पचासी प्रतिशत से कम नहीं है, उनके कितने जजेस होते हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में? यह बहुत ही दुखदाई चीज है।
और इस पर हर हाल में अब सोचना ही पड़ेगा। इसके अतिरिक्त महिलाओं के भी प्रतिनिधित्व, अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व भी नगण्य ही होते हैं। एक तरफ सरकार चाहती है NJAC जैसी व्यवस्था और दूसरी ओर हायर जुडिशियरी चाहती है COLLEGIUM SYSTEM जैसी व्यवस्था। लेकिन एक भारतीय नागरिक के रूप में निष्पक्ष तरीके से मैं अनुरोध करना चाहूँगा कि वास्तव में इन दोनों से बेहतर है ALL INDIA JUDICIAL SERVICE, जैसे IAS, IFS, IPS, group A services centre के जो होते हैं अपॉइंटमेंट, उस तरह की व्यवस्था हो। 60% जो प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं और 40% जो फ्रेश लॉ ग्रेजुएट्स हैं उनकी डायरेक्ट एग्जाम हो यूपीएससी के द्वारा, और उसमें जो भारत सरकार का जो आरक्षण नीति है एससी, एसटी, ओबीसी वगैरह के लिए, वो आरक्षण का भी पालन हो। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को अवश्य टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।